नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुपहम क्या लिकपाल बननी के बाद महिला ने पती को छोड़ दिया क्या इसके पीछे का दावा है क्या कारण है विस्तार से इस रिपोर्ट में जानेंगे आपके साथ मैं हूँ नलीनी पांडे आगरा की जेल में पुराने जमाने की अतिहासिक तुजोरिया आज भी मौजूद है ये खबर भी विस्तार से आपको आगे दिखाएंगे तो चले खबरों के सिक्सर के शुरुआत करते हैं और इन सब के बीच मौसम का हाल आपको सबसे पहले बता दें कि बारिश के बीच हिमाचल प्रदेश के चमबा से दिल को दहला देने वाली तस्वीर आई है वहाँ पर मड़ी महेश डल जील के ओर से जाने वाली रास्ते पर एक पहाड़ी दरग गई सामने आई वीडियो में पहाड़ी से फुल स्पीड में पत्थर गिरते हुए नजर आ रहे हैं आप देखें धुएं का ऐसा गुबार उठा मानो कोई जोड़दार बं ब्लास्त हुआ हो राहत के बात रहें कि सासे में जानमाल को कोई नुक्सान नहीं हुआ ये देखें तस्वीरे धुए का गुबार की तरह ये लग रहा है लेकिन बारिश के बीच इस प्रकार से दिल को दहला देने वाली ये तस्वीरे हैं बड़ी महेश डल जील की तरफ अगर आप जा रहे हैं तो आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है और जाने वाले रास्ते पर ही ये मंज़र देखने को बलाया जहां पर पहाड़ी दरग गई है वहीं उत्राखंड में बद्रिनात नेश्रिल हाईवे अभी भी बंद है जो गिधारा के पास फिर से पाड़ी से मलबा आया है पाड़ी से बول्डर गिरे है जिनकी चपेट में आने से बाल बाल S-T-R-F के टीम बची है जो सड़क को खुलने का काम कर रही है तस्विरों में आप देख सकते हैं कि कैसे अचानक पाड़ी से बول्र गिरने लगते हैं और सड़क खूलने का काम कर रही है स्बियारेफ की टीम जान वचा कर भागती है वहीं बियारों की मशीन भी बोल्डर की चपेट में आई है आपको बताने कि जो गिधारा के पास मंगलवार को भारी भुसकिलन हुआ था और तभी से हाईवे बंद है आला कि कुछ देर के लिए पैदल आवाजाई शुरू हुई थे लेकिन वो भी बहुत खतरनाक बनी हुई है बंद हाईवे को खोलने की कोशिश लगातार जारी है लेकिन टीम को अभी तक काम्याबी नहीं मिल पाई है तकी पहाल से रुक रुक कर मलबा गिर रहा है एसलेम जोती मौरे वाला केस तो आपको जरूर याद होगा जहासी में भी इसी से मिलता जोता एक मामला सामने आया है यहाँ पर कारपेंटर का काम करने वाले एक शक्स का दावा है कि लेखपाल बनते ही उसकी पत्नी ने उसे छोड़ दिया यह पूरा मामला क्या है आई आपको समझाते हैं लेखपाल बनने के बाद जिस लड़की पर पत्ती को छोड़ने का आरोप लगा वो रिचा हमारे साथ मौजूद है SDM जोती मौरक का मामला काफी सुर्खियों में रहा था अब ठीक वैसा ही केस जासी में भी देखने को मिल रहा है नीरज नाम का शक्स कारपेंटर का काम करता है उसने अपनी पत्नी पर संसमी के जारोप लगाए है उसका दावा है कि लेकपाल बनते ही उसकी पत्नी उसे भूल गई और उसे छोड़ दिया नीरज का कहना है कि उसने अपनी पत्नी को अच्छी जंदगी देने के लिए पूरा साथ दिया सारी बाधाओं में उसके साथ खड़ा रहा लेकपाल की तैयारी के लिए जितना हो सकता था उसने खर्च किया लेकिन अब उसकी पत्ने उसके साथ रहने को भी तैयार नहीं है नीरच के मुताबिक दोनों की शादी साल 2022 में हुई थी उसके पास शादी के सारे कागजाद है कलेक्ट्रेट में बने सभागार में धीम नाम नयुक्त लेकपालों को नयुक्ती पत्र बात रहे थी नीरच का कहना है कि वो सभागार के बाहर अपनी पत्नी का इंतसार कर रहा था वो उसके हाथों में लेकपाल का प्रमाड पत्र देखना चाहता था नीरच कहना आए कि वो सभागार के बाहर खड़ा रहा लेकिन उसकी पत्नी प्रमार पत्र लेकार सभागार से कब बाहर निकल गए उससे भनक तक नहीं लगी बात बताते बताते नीरच की आखोस से आसु निकल आए अब जिए समझ में अमाव आपके बरकान एक पर माव आपने सोचा कि अप्टमाई लगी तो एक छोटे का रपेंटर हो अब लेकपाल बनगे यतकारी लाइन में आगे इसलिए तो आपको कितना दुख हो रहा है अब शेंवां ही तो इसके अश्मांना कहले इसे हमने करो सबकुछ करना है तुम्हें आप बहुत मिनित करते थे संसर्च काम है प्यार होने के बाद शादी हो गई उसकी पत्नी उससे कहती थी कि अधिकारी बना है नीरज का दावा है कि उसने दिन रात एक कर दिया लेकिन अधिकारी मिलने के बाद उसकी पत्नी बदल गई है नीरज के मगरी महीने में घर छोड़ गई थी दोनों की मंदिर में शादी होई नीरज ने पूलस में शकायत दर्ज की लेकिन उसका दावा ये है कि उसकी पत्नी शादी को अवैध बता रही है जासी से न्यूज एटीन के लिए अश्मिनी मिश्रा की रिपोर्ट एक तरफ नीरज अपने दावे कर रहा है वहीं उसकी पत्नी रिचा का भी पक्ष सामने आ गया है रिचा ने न्यूज एटीन से खास बाचीत में बताया कि न्यूज के दावे गलत हैं उनकी शादी हुई ही नहीं है लेकपाल बनने के बाद जिस लड़की पर पत्ती को छोड़ने का आरोप लगा वो रिचा हमारे साथ मौजूद हैं नीरज का कहना है कि रिचा उसकी पत्ती है रिचा पढ़ना चाहती थी उसने कारपेंट्री करके रिचा को पढ़ाया जब रिचा लेकपाल बन गई तो अब रिचा नीरज को पती मानने से इंकार कर रही है हमाईसा रिचा मौझूद है अब हम इनका भी पच्छी जानते हैं कि आखिर रिचा ऐसा क्यों कर रही है रिचा पहले तो आपको बढ़ाई हूँ आप लेक्पाल बन गई है अब जो आप नीरेस को आप कैसे जानती है और नीरेस अब यह त्यों दावा कर रहे है कि अब अब लेक्पाल बन गए तबाब उन्से दूरी बना रही है सर कुछ टाइम पहले से जानते थे तो उसके पास मौलब कुछ फोटोस थी हमारी तो उसी को लेकर ब्लैक मिल करता रहता था तो हर बाद में मलब यही दंकी देता था था कि तुमारी फोटोस वाइरल कर देंगे तो म बदनाम कर देंगे तुम्हार माउले में आके घंगामा करेंगे तो उस चीज से हम डर जाते थे उसकी कहने अमाल लेते थे उसके बाद इसने वो फरजी फोटोस बने बाए ने हैं उसमें लगने और बूप बखील को पैसे दे के फरजी तरी किसी दोगए थे और हमें कह द और अब बात अगली खबर की कि रील बनाने की कोशिश में लगतार हादिसे होते रहते हैं अब नागपुर से कैसी दर्दनाख खबर सामने आई है जहां पर दोस पाटी करके कार से लोट रहे थे लेकिन रील बनाने की कोशिश में उनकी कार हास्ते का शिकार हो गई हासे में दो लड़कों की दर्दनाप मौत हो गई है, तीन लड़के खायल है कार पलती हुई है, सड़क की रेलिंग टूटी हुई है अंदाजा लगाना जादा मुश्किल नहीं कि सड़क पर कितना भयानक हाथसा हुआ है और ये सब हुआ है, ड्राइविंग के वक्त रील बनाने की कोशिश में रील बनाने का चसका युवाओं पर इसकदर हावी है कि वो अपनी जान को भी खत्रे में डालने से पीछे नहीं हट रहे रील मनोरंजन के लिए तो ठीक है लेकिन महज एक रील बनाने पर जब जान चली जाए तो ये बेहधी चिंता में डालने वाला है अब नाकपर में रील का नशा काल बन कर टूटा हाथसा नौ जुलाई का बताया जा रहा है हाथसे से पहले एक वीडियो सामने आया है कार में दो लड़के दिखाई दे रहे हैं एक ड्राइविंग सीट पर बैठा है तो दूसरा बगल में बताया जा रहा है कि सभी एक बर्थडे पार्टी से वापस आ रहे थे और नशे की हालत में भी थे लड़कों के जो हाव भाव दिख रहे हैं उसमें वो बेहद खुश नजर आ रहे हैं सभी मस्त मौला अंदाज में हैं खुशनुमा माहौल है लड़के गाने गुन-गुना रहे हैं कार तेज रफतार से भाग रही है इतने में कार चला रहे लड़के को जाने क्या सूची वो कार को तीड़ा मेढ़ा चलाने लगा इससे उसका संतुलन भी बिगड़ गया इसके बाद तो हाथसे की खबर सामने आई कार सडक किनारे बनी रेलिंग को तोड़ती हुई पढ़ी और थोड़ी दूर जाकर पलट गई हाथसे के बाद कार की टकराने की आवाज काफी दूर तक सुनाई दी सुबह तीन बजे की ये घटना बताई जा रही है आसपास की लोग घटना इस थल पर पहुँचे वहाँ जो देखा उससे सभी के पैरों के तले जमीन खिसक गई गाड़ी पल्टी हुई थी पांच लड़के उसकी अंदर थे कुछ तो बुरी तरह कराहा रहे थे बाद में पुलिस को सूच ना दी गई पुलिस बिना देर किये मौके पर पहुँची इस्थानिये लोगों की मदद से सभी लड़कों को बाहर निकाला गया सभी को नजदीक के अस्पता ले जाया गया लेकिन दो लड़के दम तोड़ चुके थी सुबा लगभग दो बच के पंतालीस मिनट की घटना है जो की इतना सीवेर एक्सिडेंट था एक्सिडेंट था जिसके अंदर दो बच्चों की डेथ हो गई है और तीन जो है वो सीरियसली इंजर्ड है इसमें से एक अभी आईस्यू में है तो ये घटना की एक रील वीडियो भी सामने आए जिसके अंदर बैटके जो एक बच्चा दा जो वीडियो बना रहा था उसका और उसमें स्पीड, ओवर स्पीड और रैश ड्राइविंग बहुत गलत तरीके से वो गाड़ी चला रहे थे म्यूजिक काफी तेश था गाड़ी के अंदर और उसके बाद में आउट ओफ कंट्रोल हुई गाड़ी और साइड में जो क्रैश बैरियर उसको तोड़ते हुए साइड में वो गिरी और उसमें दो बच्चों की डेथ हुई रील बनाने की चक्कर में पिछले दिनों कई घटनाय सामने आ चुकी हैं कई लोग अपनी जान से हाथ दो चुके हैं लेकिन फिर भी लोग मानने को तयार नहीं हाली में महराश्ट के संभाजी नगर में एक लड़की खाई में गिर गई थी उसका दोस्त वीडियो शूट कर रहा था लेकिन लड़की से रिवर्स गेर लग गया और खाई में गिरने से उसकी जान चली गए हाली में लखनों में पैसों की शर्ट लगाने के चक्कर में स्टंट बाजी के दोरान ट्रेक्टर पलट गया जिससे ट्रेक्टर में बैठे शक्स की दर्दनाक मौत हो गई इसी तरह रिशिकेश में लहरों के बीच रील बनाने की कोशिश में कई लोग अपनी जान गवा चुके हैं सोशल मीडिया के दोर में लोग वीडियो और रील बनाकर अपलोड करते हैं महज चंद व्यूज और लाइक पाने और मशूर होने के लिए वो अपनी जान को दाउं पर लगा देते हैं निउसेटीन आपसे अपील करता है कि ऐसी रील ना बनाएं बियर रपोर्ट निउसेटीन प्रियागराज में रास्किय संग्राले की सुरुक्षा अपसी आई एफ के हातों में देने की तियारी हो रहे है यहां महान सुपनता सिनानी चंद शेखर आजाद की फिस्टिल के अनुक्रिती यानि रिप्लिका की जगे असली फिस्टिल को रख दिया जाएगा आजादी की लड़ाई में चंदर शेखर आजाद की योगदान को कोई नहीं भूल सकता अंग्रेजों के लिए उन्होंने बहुत मुश्किले खड़ी की अपनी एतिहासिक अमेरिकी कोल्ट पिस्टल से उन्होंने अंग्रेजों से लोहा लिया इलहबाद रास्टिय संग्रहले में चंदर शेखर आजाद की प्रिये अमेरिकी कोल्ट पिस्टल बम्तुला बुखारा सालों से रखी हुई थी जिसको पिछले साल आजाद गैलरी बनने के बाद उसे सेंटरल होल में रख दिया गया था बाद में सुरक्षा को देखते हुए चंदर शेखर आजाद की पिस्टल हटा कर उसकी जगह पर उसी पिस्टल की रिपलीका यानि अनुकृती रखी गई काच के बॉक्स के अंदर पिश्टल की रिप्लिका रखी हुई है जिसे देखने आज भी बड़ी तादाद में प्रियटक पहुँचते हैं लेकिन अब चल्धी CISF की निगरानी में असली पिश्टल आजाद गैलरी में रखी जाएगी CISF के जवान 24 खंटे AK-47 से लेस होकर इसकी सुरक्षा में तैनात रहेंगे वास्तविक पिश्टल लगाने में जो एक खत्रा है वो सुरक्षा का है और इस बारे में हमने CISF से पत्रचार प्रारम्बे किया हुआ है और CISF के अनुसार जो कुछ भी सुरक्षा मानक होंगे उस सुरक्षा मानक को पूरा करने के पश्चात ही हम असली पिस्टॉल वहाँ पर दरसित कर पाएंगे CISF की तरफ से संग्राले का सर्वे किया गया है और एक रिपोर्ट भी तैयार की गई है CISF की तरफ से यहां पर सर्वे कर लिया गया है और क्या-क्या सुरक्षा के बिंदू होंगे उस पर उन्होंने अपना एक रिपोर्ट तैयार की है और उस रिपोर्ट को प्लस CISF की तैयनाती में कितना बजट इन्वाल्व है वो सब उन्होंने अपने महा निद्रिसक के पास भेजा हुआ है वहां से वो सारी चीजों के बारे में जब स्विकरती हमें प्राप्त होगी तदनुसार हम उस पत्र को अपने मंत्राले को आवश्चक जो बजट आ दी हैं उसके अलाटमेंट के बारे में भेजेंगे चंदर शेखर आजाद ने अपनी बमतुला बुखारा पिस्टल के बदोलत कई अंग्रेजों को अपनी गोली का निशाना बनाया था अंग्रेज सेना ने आजाद को घेर कर चारों तरफ से फारिंग शुरू की लेकिन आजाद ने ठाना था कि वो अंग्रेजों की पकल में नहीं आएंगे उनकी पिस्टल में एक गोली बची तो उन्होंने उस आखरी गोली से अपनी जान देने का फैसला कर लिया और अपने सिर में गोली मार कर शहीद हो गए थे प्रियागरास से न्यूज 18 के लिए सरवेश दूबे की रिपोर्ट